Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। तो आज मैं आपसे एकदम नई रेसिपी शेयर कर रही हूं, क्योंकि आज मैं इसे बनाने जा रही थी तो मुझे लगा कि आप लोगों से भी इसकी रेसिपी शेयर करूं। और ये जो सब्ज़ी है बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और ये इसी समय आती है, क्योंकि जब ये बारिश का मौसम होता है ना, इसी समय ये सब्ज़ी आती है और ये इतनी स्वादिष्ट बनती है फ्रेंड्स। तो अगर आप इसको इस तरह से बनाएंगे ना तो बस आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे और इसे बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे और बच्चों को भी ये खिलानी चाहिए क्योंकि ये काफ़ी हेल्दी होती है। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरह से होती है और मैंने तोड़ के रख लिया इसे। कुछ इसके एक दो पीस रह गए हैं जिसे मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से बंच में होती है, यानी कि गुच्छे में होती है। तो मैंने इसको तोड़ के धुल के साफ़ करके रख लिया है। तो अब चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं और आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो आज मैं इस वीडियो में आपसे दो रेसिपी शेयर कर रही हूँ और दोनों ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और दोनों ही को मैंने डिफरेंट तरीके से बनाया है। तो अभी हम एक कढ़ाई में रखेंगे करीब दो से तीन गिलास पानी। पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और उसमें हम डाल देते हैं हमारी ये सब्ज़ी। तो इसी के साथ थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे, क्योंकि इसको हल्का सा हम बॉईल करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना है। बस इसको थोड़ा सा हम जैसे ही पानी उबलने लगेगा ना वैसे हम इसे हटा लेंगे, ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत गंदगी होती है, क्योंकि इस समय बारिश का मौसम है तो हो सकता है थोड़े से कीड़े वगैरह होते हों, बट इसमें नहीं थे, लेकिन फिर भी हम इसको थोड़ा सा इस तरह से गर्म पानी में डाल के थोड़ा सा वॉश करेंगे। तो थोड़ा सा बॉयल कर लेते हैं और जैसे इसमें हल्का सा उबाल आएगा हम इसको हटा लेंगे और छलनी में रख लेंगे। तो अभी हमने लिए एक कढ़ाई और इसमें हम ऐड करेंगे करीब दो से तीन चम्मच तेल। तेल बहुत ज़्यादा इसमें नहीं लगता है, तो मैंने तीन छोटा चम्मच तेल लिया है। और तेल में ऐड करेंगे जीरा, और जीरा जैसे ही क्रैकल हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज का प्याज। प्याज को देखिए मैंने इस तरह से कट कर लिया है। तो प्याज को बारीक काट के ऐड करें और प्याज को पेस्ट बना के ना ऐड करें। आप चाहें तो चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। और लहसुन को भी मैंने कट कर लिया है। तो लहसुन की यहाँ पे मैंने चार से पाँच कलियाँ ली थी और बस यहाँ पे लहसुन प्याज को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा इनका कलर हमें ब्राउन नहीं करना है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं, तो अपना नाम, अपनी सिटी का नाम मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले। थोड़ा सा लिया है मैंने मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और करीब एक छोटा चम्मच लिया है धनिया पाउडर और दो मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्चें इसमें ऐड की हैं। तो तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या फिर ज़्यादा जैसा भी खाते हैं। और इन मसालों को हम थोड़ी देर फ्राई करेंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब बेसन, और बेसन भी इन्हीं मसालों के साथ अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। और इसमें हमें अभी पानी नहीं ऐड करना है ताकि बेसन हमारा अच्छे से भुन सके।
तो बेसन देखिए अच्छे से भुन चुका है, बेसन में बबल्स आ रहे हैं। तो बस यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि बेसन भुन चुका है, कच्चा नहीं है। और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि इसमें अच्छी सी थिकनेस आ जाए और बेसन और मसाले जले ना। तो थोड़ा सा पानी ऐड करना है, करीब दो चम्मच। और बस इसको हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। और यहाँ पे देखिए जो मसाला है और बेसन दोनों एक साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं और बहुत अच्छे से ये पक भी चुके हैं। तो बस यहाँ पे जो मसाला है हमारा अच्छे से पक चुका है। तो आप चाहें तो आप इसको ढक के पका सकते हैं, मैंने ओपन ही पकाया है। और देख रहे हैं ना इसमें थोड़ा सा ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। तो बस यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे हमारी सब्जी। और इस सब्जी को मैंने छलनी में रख दिया था, पानी इसका बहुत अच्छे से निकल चुका है और ये बहुत अच्छे से साफ़ हो गई है। तो आप जब भी इस सब्जी को बनाएं तो हल्का सा गर्म पानी में वॉश कर लें या फिर इस तरह से थोड़ा सा बॉयल कर लें। तो बस इसको मसाले के साथ मिक्स कर देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे नमक। तो यहाँ पे नमक आप ध्यान से ऐड करें क्योंकि पहले भी नमक ऐड किया है जब मैंने बॉयल किया था इसको। और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर और ऐड कर देंगे। तो अच्छे से इसको हम मिला देते हैं। फ्रेंड्स, मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है रिक्की जी लुधियाना से, सुरेश गुप्ता प्रयागराज से, हरदोई से हैं आदित्य शर्मा, अंबिका ठाकुर जी हैं हिमाचल प्रदेश से और शंकर प्रसाद दरभंगा बिहार से, इंदू जी हैं नेपाल से, पूनम अग्रवाल लखनऊ से। Thank you so much all of you. तो अब हम इस सब्जी को थोड़ा सा ढक देंगे। ढक के हमें इसे स्टीम में पका लेना है इस तरह से करीब दो से तीन मिनट के लिए। फिर इसको ओपन करके हम मिक्स कर देंगे। और इसमें पानी की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है और बहुत ही जल्दी पक जाती है। तो आप इस सब्ज़ी को मॉर्निंग में बना सकते हैं फटाफट से। और ये हेल्दी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि इसमें आयरन प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्चें, फिर से हम इसको ढक देंगे और ढक के हमें इसे करीब एक से दो मिनट के लिए और पका लेना है। फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी सारी वीडियो देख सकें। क्योंकि हर दिन मैं new recipe लेकर आती हूँ और बहुत ही कम तेल मसाले के साथ और हेल्दी तरीके से बनाती हूँ। तो I hope आपको मेरी सारी रेसिपी पसंद आएंगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं Facebook पे तो Facebook पेज को भी फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पत्ती। धनिया पत्ती ऐड करने के बाद हम इसको ओपन ही थोड़ी देर के लिए इस तरह से चलाते हुए गैस पे छोड़ देंगे। गैस की हीट को आप लो कर दें ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर है सूख जाए। तो बस हमारी बहुत ही tasty turai ke foolkisabji बनके तैयार है। तो आप एक बार इस तरह से बनाइए और आप इसे दाल, राइस, रोटी के साथ इंजॉय कीजिए, पराठे के साथ खा सकते हैं। काफ़ी हेल्दी है तो बच्चों को भी आप इस तरह से दे सकते हैं टिफ़िन में। आप इस सब्ज़ी को आलू के साथ भी बना सकते हैं छोटे छोटे पीसेस कट कर लीजिए आलू के। मुझे पर्सनली ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है सब्ज़ी। तो चलिए देखते हैं अब दूसरी रेसिपी कौन सी है। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं अरबी के पत्ते। अरबी के पत्तों को मैंने धुल लिया है और अब हम इसको इस तरह से कट करेंगे। तो बहुत ही पतला पतला इन्हें हमें कट कर लेना है। साथ ही मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज। तो प्याज को भी काट के रख लिया है मैंने स्लाइसेस में। तो जो प्याज के लच्छे हैं ना, इनको हम अलग कर लेंगे और इसी में ऐड करेंगे। तो आज हम प्याज और अरबी के पत्तों की रेसिपी आपसे शेयर कर रहे हैं, जो एकदम नई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और अमचूर पाउडर, और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें पानी नहीं डालना है। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब तीन से चार चम्मच बेसन, और बेसन को भी अच्छे से मिला देते हैं। और पानी नहीं इसमें ऐड करना है, क्योंकि जो अरबी के पत्ते होते हैं ना, इसमें भी मॉइस्चर होता है। तो बस उसी के साथ हमें इसको मिक्स करते जाना है। और बहुत अच्छे से हाथों से आप मसल मसल के इसको मिक्स कीजिएगा ताकि आसानी से मिक्स हो जाए। तो देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है और बेसन इसमें थोड़ा कम लग रहा है, तो करीब दो से तीन छोटा चम्मच बेसन हम इसमें और ऐड करेंगे, क्योंकि आप थोड़ा थोड़ा बेसन ऐड करें, एक साथ सारा ऐड कर देंगे ना तो बहुत ज़्यादा बेसन बेसन हो जाएगा। तो हमें बेसन इसमें इतना ऐड करना है जिससे ये बाइंड हो सके, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा बेसन ही इसमें ऐड करें। बेसन ऐड करते जाएं और इसको मिक्स करते जाएं और पानी नहीं ऐड करना है बस। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब एक से दो पिंच हींग। तो यहाँ पे हींग से इसका जो टेस्ट है काफ़ी अच्छा आता है और हींग डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। और बेसन के साथ हींग का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, तो इसीलिए हमें इसमें हींग ऐड करनी है। फिर हम अपने हाथों को थोड़ा सा गीला करेंगे और इसको मिक्स कर देंगे ताकि आसानी से हींग इसमें मिक्स हो जाए। तो बस हमारा ये बैटर बन चुका है। अब हम इसको रख देंगे और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है और ऑयल जैसे हमारा गर्म हो जाता है ना, वैसे हम यहाँ पे इसमें जो हमारा मिक्सचर है ना, इसके छोटे छोटे से इस तरह से बॉल्स बना के इसमें ऐड करेंगे। तो इस तरह से आप बना सकते हैं, या फिर आप इस, इसको इस तरह से राउंड शेप का बना सकते हैं, या जैसे हम पकौड़े बनाते हैं ना वैसे भी आप बना सकते हैं। कोई शेप नहीं दीजिए, ऐसे ही उठाइए और डाल दीजिए। तो इस तरह से हम इसे बनाएंगे। और यहाँ पे जो तेल है ना बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो, वरना ये अंदर तक पकेंगे नहीं, ऊपर से ये जल जाएंगे। तो बस इन्हें हम अलटते पलटते हुए सेक लेते हैं गोल्डन क्रिस्प होने तक। और ये अरबी के पत्तों की एकदम new recipe है, तो आपने इस तरह से कभी नहीं बनाई होगी, तो एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं। तो अरबी के पत्तों की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। और इन पकौड़ों को आप चाय के साथ खा सकते हैं या फिर आप इनकी सब्ज़ी भी बना सकते हैं। ग्रेवी बनाइए, ग्रेवी में आप इन्हें ऐड कीजिए, बॉयल आने तक पकाइए। बस हमारी बहुत ही टेस्टी arbi ke patton ke kofte बनके तैयार हो जाएंगे। तो फिलहाल मैं इन्हें ऐसे ही चाय के साथ एंजॉय करूंगी। आप इन्हें बनाइए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.